त्वेल्थ बाइलोजी चेप्टर का नाम है रिप्रोडक्शन इन फ्लावरी प्लांट रिप्रोडक्शन इन फ्लावरी प्लांट स्वेल्थ फ्लावर्स क्या है फ्लावर्स फ्लावर्स अ क्या ह्ता है रिप्रोडक्शन पाटव दप्लांट रिपोडक्शन इन नुख वाटए जो क्या करता है उसे क्रवार быв म्होंभ प्रवज कर दम कंव होता है। उसे क्या बोलते है, फ़लावस। फ़लावस्ट नूर्मिल जो अहलता हो वो क्या होता है? condensed suit क्या होता है condensed suit वाज़ फुलावर क्या है फुलावर एक condensed suit है condensed suit मतलब बहुत ज़ादा गठित और वो part है जो seed produce करता है and fruit formation करता है उसे क्या जो फुलावर के अंदर किसी फुलावर के अंदर नॉम्री फॉर पार्ट होते हैं कितने पार्ट होते हैं फॉर पार्ट फॉर्स पार्ट क्या है केलिक्स फॉस्ट पोर्सन क्या है कैलिक्स क्या है इस आउटर मोस पार्ट क्या होते हैं आउटर मोस पार्ट इस लिफ-like करीं कलर का होता है इंडिज्वल सिग्मेट इस गॉल स्क्रिक्स इसका फंक्सर्ट स्क्राइए ग्रिन कलर का होता है और एकली कैलिक्स को कैलिक्स के एक पार्ट को क्या बोलते है शिंगल सिंगेमेट को सेपल्स इसका फंक्शन ही क्या है कैलिक्स क्या करता है पोटेक्टा अदल फ्लोरल पार्ट फ्लावर्स के दूसरे पार्ट को क्या करता है पोटेक्ट करता है सेग्ड पॉर्शन जो है वो क्या है करोला क्या है करोला so it is colored and scented portion of flower किसी फ्लावर का जो colored और attractive पर सेंटेट पॉर्शन होता है उसे क्या बोलते हैं को ला इंदिज्वेल सिग्मेंट इस गोल पैटल्स जितनी भी colored portion होते हैं सब को मिला क्या बोलते हैं करोला इंदिज्वेल सिग्मेंट को क्या बोलते हैं पैटल्स क्या बोलते हैं पैटल्स पैटल्स ओप्सम फ्लावर और एडिवल रहा है एडिवल का मतलब क्या होता है खाने नायक कुछ फ्लावर्स ऐसे हैं जिनके पैटल्स क्या की जाती है खाई जाती है एक्जम्पल्स रोल्स एक्जम्पल्स क्या है रोल्स वस्मोर क्रोला क्या है किसी फ्लावर का जो colored portion होता है जो उसक्ते करें एक्जम्पल्स कमिक इन्दीजन सीक्berrymix और आता मतलब रूटिपती लिए GETT brass सब्छों के kस्टके में कुछ खैसे इंटी फ्लावर से ऐसे का कि छा लिखा एक यहोट लागव कि आट्रैक्ट लाइंसेक्ट हanor थो मोच पॉलीणेशंग के लिए इसके सुभ्लाइक कुछ किया करता है आथेक्ट करता और अट्रैक्ट करता थर्ड पार्ट है उसको बोलते एंडरोश यह क्या पोलते हैं एंडरोश यह एंडरोश यह डिया विपार्टिव फ्लावर में कि पालटोव फ्लांव अश्लार काद़ आगल बता हैं एंडरोश यह आसुकाल स्टैमन इसे स्टैमन भी बोलते हैं नौर में क्या बोलते हैं स्टैमन भी बोलते हैं इसके दो पार्ट उपते हैं एक को बोलते हैं एंथर एक को बोलते हैं फिलमेट नौरमली एंडुरो शिम के यह स्टैमन के दो पार्ट उपते हैं एंथर एंफिलमेट फिलमेट क्या है एंटाप लाइक स्ट्रक्ट्टा 4 lifting enter एक छड़ क्या करते है एक star-like structure होता है जिसके ओपर क्या हता है enter बोजूद होता है enter को lift करने के लिए क्या हता है filament होता है इसके बाद enter क्या है पाइ लोब स्टॉक्ट्टर। टू लोबसुन एक अंदर क्या उप्टिम लिए दो लोबस होती है इसे क्या बोलते हैं बाइठिकस क्या बोलते हैं बाइठिकस एक लोग गांटेन टू पॉलिंश्यक एक लोग के अंदर दू पॉलिंश्यक होते हैं कितने जानें आ है है दो वन एक लोग केंदर दो पॉंसे को पॉंसे को क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं इस तरहें एक फॉंसे के अंदर 4 पॉंट सेक वाइट लोग स्टॉक्षर है एक लोग कें दर 2 पॉंट सेक तो 4 पॉंट कें दर कित्यों होगे दो लोग के दर कित्यों होगे 4 पॉंट सेक लास्ट पॉर्शन है इसको बोलते है गाइनुशिय यह क्या है गाइनुशियम गाइनुशियम क्या आपता है फिमेल इपरक्टिव पार्ट फिमेल फिमेल इपरक्टिव पार्ट फिलावर किसी फिलावर का जो फिमेल इपरक्टिव पार्ट उपता उसे क्या बोलते हैं गाइनुशियम आसो कार्ट कार्पास इसे कार्पास भी कैपने है गाइनुशियम के तीन पार्ट उपते हैं फिर्स्ट पॉर्शन स्टिगमा इपीज रिसेप्टी पार्ट विसी रिसीव पोलन ग्रेन इसका काम क्या आपता है पोलन ग्रेन को रिसीव करना कब दिन दा पोलिनेशन दिन दा पोलिनेशन स़यकund पॉर्सन जो अपता है वो क्या होता है स्टाइट स्टाइल क्या है स्टाइट बीटी end जुमीüst स्टाइल जो क्यूलेक्षन था पांटा है स्टाइल थर्ड पॉर्शन क्या है ओवेरी ओवेरी क्या है बेसल बेस पे जोगता है क्या होता है समोलन फुला वाव ठीक है ओवरी जोगती है ओवरी के अंदर चेम्बर सोगते है अवरी के अंदर चेम्बर काल लोकले उन चेम्बर को था बोलते है लोकले और परते हैं चेम्बर के अंदर क्या होता है एक ओव्यूस होता है क्या होता है ओव्यूस ओव्यूस को क्या बोलते है बाई लिजिकली मेगा सबोरेंजी क्या बोलते हैं मेगा सबोरेंजीर ओव्यूस होता है आफ्टर दा फर्ट लेस्ट किसमें करमोट हो जाता है सीड में ओव्यूस कनवर्ट इंटू सीड आफ्टर दा फर्ट लेस्ट आफ्टर लेस्ट